जय श्री राधे कृष्णा साथियों, मैं भी कृष्णा Gyan Sahara चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप? आपके अच्छे स्वास्थ्य और सुखद जीवन की मंगल कामना करती हूँ। आपके अपने इष्ट देवों को कोटि कोटि नमन करते हुए, बड़ों को प्रणाम करते हुए वीडियो प्रारंभ करते हैं। साथियों, सन 2020 साल का अंतिम महीना दिसंबर का महीना, जाने वाले महीने को सलाम और आने वाले साल को सलाम। ये जो जाने वाला साल है इसको भी सलाम करो और आने वाला साल हम कैसे बनाएं उसका भी इंतजाम करो। आज की वीडियो में बताने वाली हूँ कि जाने वाले साल को किस प्रकार सलाम करना है, क्या दान करना है, क्या काम करना है जो छूट गए हैं पूरे साल हम कर नहीं पाए क्योंकि ये समय नहीं मिलेगा दोबारा, और आने वाले साल को किस प्रकार अच्छा बनाए। तो चलिए झटपट वीडियो प्रारंभ करते हैं। उससे पहले चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और बेल आइकन का बटन जरूर दबाइएगा जिससे सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। इस साल सन 2020 जा रहा है। इस साल सन 2020 में बहुत उथल पुथल हुई, बहुत बड़ी बीमारी कोरोना ने पूरे देश पूरे संसार को झंझोर के रख दिया। बहुत सारी राजनीतिक गतिविधियां भी काफी स्ट्रांग रहीं, लेकिन हम अगर सिर्फ बात करें अपनी, हमने क्या किया? हमें केवल ये शिकायत रही, अरे साल पूरा निकल गया, हम तो ये भी नहीं कर पाए, हम तो वो भी नहीं कर पाए, हमारे साथ तो कुछ अच्छा हुआ ही नहीं, ये साल तो हमारा बहुत बेकार गया, भगवान ने हमारे लिए कुछ नहीं किया, ईश्वर की कृपा हमारे पर बरसी नहीं, हमारी कोई मनोकामना पूरी हुई नहीं। लेकिन हमने 2020 में क्या किया? 2020 में आपने कुछ किया या नहीं किया? मैं हमेशा कहती हूँ, बीती ताही बिसार दे आगे की सुध ले। अभी भी हमारे पास 15 दिन बाकी हैं, तो क्यों ना उन 15 दिन में हम पूरे साल में जो नहीं किया वो अब कर लें, क्योंकि जिंदगी ना मिलेगी दोबारा, ये समय भी नहीं आएगा दोबारा। हम क्या करें? अपने बृहस्पति को स्ट्रांग करें, अपने मंगल को सुधारें, शनि के दोष दूर करें, राहु केतु को एक तरफ कर दें, लड़ाई झगड़े से बचें, डिसीजन लेने की पावर को स्ट्रांग करें, दिल बड़ा रखें, किसी से भी मन मुटाव ना करें। यदि किसी से गलती हो गई तो उसे माफ कर दें, यदि आपसे गलती हो गई है तो माफी मांग लें। इस तरह के कार्य यदि हम कर लेते हैं ना, तो हमारा जो हमारा फ्यूचर है वो तो सिक्योर हो ही गया, लेकिन जो हमने पीछे जो भी कुछ किया उस सबको भी भुला दोगे यदि हम आने वाले समय को सुरक्षित करते हैं। क्या होता है ये सर्दी का मौसम दिसंबर का, कहा जाता है, शास्त्रों में भी मत है कि यदि हम सीजन की नई नई चीजों को हम खाना प्रारंभ करते हैं, ईश्वर ने हमें जो भी कुछ दिया है उसका शुक्रिया अदा करते हैं और उन चीजों को हम उपभोग करते हैं अपने जीवन में, तो क्या वो सारी चीजें, ऐसा नहीं हो सकता कि उनमें से कुछ चीजें हम दूसरों को भी दें?
सर्दी का मौसम है, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो जरूरतमंद हैं और बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो हमारे पास एक्स्ट्रा हैं और बहुत सारे ऐसे भी काम हैं जो हमारे पास एक्स्ट्रा चीजें नहीं है लेकिन हमें फिर भी कर रहे हैं और कर लेने चाहिए। मैं तो ये कहती हूँ क्योंकि सर्दी का मौसम है, आप गजक खाएंगे, आप रेवड़ी खाएंगे, आप मूंगफली खाएंगे, आप कंबल ओढ़ेंगे, आप जुराबे खरीदेंगे, आप मफलर खरीदेंगे, आप बहुत सारी चीजें खरीदेंगे। उन सब चीजों में से एक एक चीज आप ध्यान कीजिए। हरा साग, हरा साग तो कितना आता है ना मार्केट में, पालक की गड्डी लिया, दे दिया। कोई भी आपको दिखता है कि सब्जी मंडी में आप जहाँ मार्केट में गए हैं, शॉप में गए हैं, कोई घूम रहा है, कोई नंगे पैर है, उसको ये पहना दो, उसको वो दे दो, सब्जी खरीद कर दे दी किसी को। तो ये सारी चीजें हम कर सकते हैं। पता है बहुत लोगों को परेशानी होती है, कुछ लोग ऐसे भी होते हैं हमारे संपर्क में जो मुंह से कह नहीं पाते लेकिन जरूरतमंद होते हैं। यदि आप उनके संपर्क में, आप उन्हें जानते होंगे, किसी बीमार को आप एक सिकाई की बोतल दे दो। देने की कोई अनलिमिटेड चीजें हमें संसार में ईश्वर ने बहुत कुछ दिया है, प्रकृति ने बहुत कुछ दिया है जिनका हम उपयोग करते हैं। वो सब चीजों में से कुछ भी, मैं ये नहीं कहती हूँ कि आप सब कुछ दान ही कर दो, ऐसा नहीं है, ना ही कोई कर सकता है, ना ही कोई कह सकता है, लेकिन सब कुछ क्यों दान करना है, थोड़ा सा तो कर दो। मैं बताती हूँ क्या करेंगे। यदि आप लोगों को ऐसा लगता है कि नौकरी और व्यवसाय में कोई परेशानी आ रही है तो एक पीतल का लोटा लेके उसमें गुड़ भर कर दे दो किसी को दान, सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी। विवाह में परेशानी आ रही है, कच्ची हल्दी ले लो, आपकी श्रद्धा कितनी ले लो, सौ ग्राम से लेके एक किलो दो किलो, जितना भी आपका, इसमें भी कोई बंदिश नहीं है। कच्ची हल्दी लो, किसी को दान दे लो, उसके साथ में उसको उपयोग बता देना कि भैया इस कच्ची हल्दी को घिस के दूध में पी लो, सारी शारीरिक व्याधियां दूर हो जाएंगी। और जब आप दोगे तो आपके विवाह में आ रही परेशानियां दूर हो जाएंगी। बुधवार के दिन हरा साग आप दान में दे दो, बहुत आसानी से मिलता है। शुक्रवार के दिन तिल या तिल से बनी मिठाई दे दो। भाई हम बहुत दिन से रेवड़ी खा रहे हैं, एक रेवड़ी का पैकेट खरीदा, किसी बच्चे के हाथ में दे दिया कि बेटा तू भी खा ले। शनिवार के दिन जूते, कोई नंगे पैर दिखे उसको जूते, कपड़े के भी जूते आते हैं, जूते का भी अलग अलग हिसाब है, हर तरह के जूते आते हैं। जूते नहीं ले पाए, जुराब ले दो। इस तरह की चीजें मैंने आपको बताया। शनिवार में जूते या जुराब दे दो, शुक्रवार में तिल या तिल से बनी मिठाई दे दो, बृहस्पतिवार में हल्दी का दान कर दो, बुधवार में हरा चारा खिला दो, मंगलवार में आप लोटा में गुड़ भर के दे दो। और उसके अलावा भी जो भी कोई जरूरतमंद दिखे उसकी मदद करो। और सबसे पहले अपनी मदद मदद करो, क्योंकि गर्म पानी प्रतिदिन पियो, सर्दी का मौसम है, अपने स्वास्थ्य की रक्षा करना आपका पहला कर्तव्य है। अपने आप को सुरक्षित रखो, अपने आप को स्वस्थ रखो, और जो भी कोई आपके आसपास है अगर जरूरतमंद है तो उसकी मदद करो। अब जब हम किसी की मदद करते हैं ना तो हमारे दिल को यहाँ पर बड़ी खुशी होती है। जब हमारा दिल खुश होता है, हमारा मन खुश होता है, हमारा दिमाग खुश होता है, तो हम अपने काम को बहुत अच्छी तरीके से कर पाते हैं। और एक और बात बताऊं, दान की महिमा कितनी जबरदस्त है कि यदि आप किसी भी जरूरतमंद को कोई भी, चाहे आप छोटी भी चीज, कई बार ऐसा होता है कि किसी इंसान को एक छोटी सी ही चीज की जरूरत होती है लेकिन नहीं मिलती है, आपने दान किया, आपके पास तो है, ईश्वर का शुक्राना करो कि ईश्वर तू मुझे इस लायक बनाना कि मैं सदैव मेरा हाथ ऐसे रहे, कभी मेरा हाथ ऐसे ना हो किसी के सामने।
लेकिन देख के अनदेखा बिल्कुल ना करें। कोई जानवर जा रहा है, गाय है, रोटी खिला दो, कुत्ते को रोटी खिला दो, पक्षियों को दाना डाल दो, चींटियों को आटा डाल दो, मछलियों को गोली डाल दो आटे की, कितने सारे काम है, लेकिन कुछ तो करो, कुछ तो करना पड़ेगा। ये समय दोबारा नहीं आएगा। इस जाते हुए साल में मैंने बार बार बोला, आप लड़ाई झगड़ा किसी से हो, मन मुटाव किसी से हो, माफी मांग लो, माफ कर दो, प्यार करो सबसे। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र की एक माला का जाप करो। एक माला का नहीं कर पाते तो जितनी भी देर आपके आप खाली बैठे हैं, आप पूजा कर रहे हैं, उसके बाद जल चढ़ाने जाते हैं, वो पूरा समय ओम नमो भगवते वासुदेवाय। पीला पहनो, पीला खाओ, पीली चीजों का दान दो, बृहस्पति मजबूत हो जाएगा। मंगल को मजबूत करने के लिए मैंने बोला है गुड़ का दान देने के लिए आपको बृहस्पति मजबूत हो जाएगा। पीली हल्दी का दान दो, विवाह में आ रही बाधाएं भी दूर हो जाएंगी। तो इस तरह से हर चीज का हर चीज के साथ लिंक है। भगवान गणपति को महाराज को आपको खुश करना है तो बुधवार के दिन हरी हरी चीजों का दान करो। बहुत सारा हरा साग आ रहा है, बहुत सारी चीजें मैंने बताई हैं। तो ये साल जो जा रहा है, इस जाते हुए साल में आपने पूरे साल क्या किया क्या नहीं, डजंट मैटर, अब कर लो, अब कर लो। फिर 2021 देखिए कितना खुशहाली से आएगा। मैं तो कहती हूँ ढोल नगाड़ों के साथ आएगा आपके जीवन में 2021, क्योंकि आप सेटिस्फाइड होंगे यहाँ से कि हमने 2020 में ईश्वर की कृपा से जो भी हो पाया अच्छा ही किया, मन से किसी का बुरा नहीं किया, जबान से किसी के लिए बुरा नहीं बोला और दिमाग से हमने किसी के लिए बुरा नहीं सोचा, हाथों से हमने किसी का बुरा नहीं किया, पैरों से हम किसी बुरी जगह पर चलकर नहीं गए। ये भी ईश्वर के शुक्राने। आशा करती हूँ वीडियो आपको जरूर अच्छी लगी होगी। मिलती हूँ एक और महत्वपूर्ण वीडियो के साथ, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। ये जिंदगी न मिलेगी दोबारा। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। कमेंट बॉक्स में जय लक्ष्मी माँ, जय सूर्यदेव, कुछ भी लिखिएगा लिखिएगा सर। ईश्वर आपकी मदद करे।